Hello everyone and welcome to Instant Biology by Doctor Neelabh. आज जिस टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं वो है cellular oxygen demand and oxygen transfer. अब जैसे कि आपने देखा होगा कि इससे पिछले वाले लेक्चर में हमने डिस्कस किया था कि सेल्स को ऑक्सीजन की ज़रूरत क्यों पड़ती है। तो यहाँ पे हमने डिस्कस भी किया कि कई बार सेल्स जो है या जो आपका प्रोसेस है वो कैसा है, एरोबिक है। तो एरोबिक प्रोसेस में क्या होता है कि ऑक्सीजन की आवश्यकता पड़ती है। तो अगर ऑक्सीजन की आवश्यकता पड़ रही है तो ऑक्सीजन का ट्रांसफ़र भी कराना पड़ेगा। ट्रांसफ़र किस तरीके से होगा, जैसे कि अभी हमने पिछले लेक्चर में देखा था कि स्पार्जर की हेल्प से आप बबल्स का फॉर्मेशन कराएँगे और बबल्स जो हैं ये ऊपर की तरफ उठते हैं और ऊपर की तरफ उठने के बाद क्या होता है, ये आ, इस ये बबल्स के अंदर ऑक्सीजन रहती है जो मास ट्रांसफ़र प्रोसेस या कन्वेक्टिव मास ट्रांसफ़र के ज़रिए आपकी जो न्यूट्रिएंट मीडिया है उसके अंदर पहुँच जाती है। अब यहाँ पे हम कुछ स्टेप्स को देखेंगे कि किस किस स्टेप्स के ज़रिए हमारी जो ऑक्सीजन है वो एक bubble से होते हुए सीधे न्यूट्रिएंट मीडिया को क्रॉस करते हुए सेल्स के अंदर पहुँच जाती है। तो देखना यह है कि कौन-कौन से प्रोसेसेस इन्वॉल्व होते हैं। तो चलिए देखना शुरू करते हैं। तो आपकी सुविधा के लिए, आसानी से समझ के लिए यहाँ पे एक इमेज डाल रखी है जो मुझे इंटरनेट से मिली थी। ये इमेज में अगर आप देख सकते हैं कि ये जो ये अंदर है ये bubble है, ये bubble है और यहाँ पे कहीं वो सेल है जहाँ तक हमें ऑक्सीजन को पहुँचाना है जी, ठीक है। अब bubble के अंदर यहाँ पे ऑक्सीजन पाई जा रही है। अब सपोज़ करिए ऑक्सीजन का जो सेंटर है वो यहाँ है या ऑक्सीजन जो है वो इस जगह पे पाई जा रही है। तो शुरुआत हम फर्स्ट प्रोसेस की यहीं से कर रहे हैं। तो फर्स्ट प्रोसेस क्या है, ज़रा इसको देखा जाए कि transfer from the interior of the bubble, interior of the bubble to the gas liquid interface. भाई अगर ये जो ऑक्सीजन है यहाँ पे पाई जा रही है और इसका ट्रांसफ़र कराना है इस bubble के अंदर ही, अभी इसको ट्रांसपोर्ट होकर के कहाँ लेकर के जा रहे हैं जी हम, गैस लिक्विड इंटरफेस पे, जो कि यहाँ पे है, इस इस जगह पे ले करके हम ट्रांसफ़र करवा रहे हैं। तो ये bubble के अंदर ही तो हो रहा है, ये सारे सारा काम कहाँ हो रहा है, इस bubble के अंदर हो रहा है। तो जाहिर सी बात है bubble के अंदर तो गैस ही है, यानी कि ऑक्सीजन ही है। तो आप ये बताइए कि गैस के अंदर अगर ऑक्सीजन, यहाँ पे bubble के अंदर अगर ऑक्सीजन ही है तो यहाँ पे कोई ऐसा रेजिस्टेंस तो शो नहीं होगा जिसकी वजह से ऑक्सीजन के ट्रांसपोर्ट में कोई दिक्कत आए। इसीलिए इस स्टेप को हम क्या बोल रहे हैं, this step is fast. ये स्टेप बहुत जल्दी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे रेजिस्ट करने वाला कोई चीज़ नहीं है। पूरे bubble के अंदर ऑक्सीजन ही पाई जा रही है तो ऑक्सीजन ही ट्रांसपोर्ट करनी है, कोई रेजिस्टेंस नहीं होगा। रेजिस्टेंस नहीं होगा तो प्रोसेस फास्ट हो जाएगा। रेजिस्टेंस एब्सेंट, रेजिस्टेंस नहीं पाया जाएगा तो प्रोसेस फास्ट हो जाएगा। चलिए ये क्लियर हो गया होगा। अब नेक्स्ट प्रोसेस पे आते हैं। ये जो सेकंड वाला प्रोसेस है इसके बारे में ज़रा बात कर ली जाए। सेकंड प्रोसेस में क्या हो रहा है, ये मूवमेंट इसमें हो रहा है गैस लिक्विड इंटरफेस के अक्रॉस। गैस लिक्विड इंटरफेस, अभी आपने इसके पीछे वाला जो वीडियो देखा था, और तो और जब हम लोग फिल्म थ्योरी के बारे में भी डिस्कस किए थे, तो ये जो सेकंड जो प्रोसेस है देखिए उसको, यहाँ पे क्या हो रहा है जी, ट्रांसफ़र हो रहा है गैस फेज से या गैसियस जो इंटरफेस से लिक्विड इंटरफेस के बीच में ट्रांसफ़र हो रहा है। और आपको ये मैंने बताया भी था कि ये जो बीच की जो फेज़ बाउंड्री होती है ये इक्विलिब्रियम पे रहती है। अगर कोई चीज़ इक्विलिब्रियम पे है तो इधर से उधर ट्रांसफ़र होने में उतनी परेशानी नहीं होनी चाहिए। अगर परेशानी नहीं है तो अगेन यहाँ पे बात फिर से हो गई, क्या रेजिस्टेंस नहीं शो करेगा या बहुत ही कम रेजिस्टेंस शो करेगा। अगर रेजिस्टेंस कम होगा तो ये भी प्रोसेस तेज़ी से हो जाएगा। चलिए ये बात समझ में आ गई। तो सेकेंड प्रोसेस भी हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया। एन का मतलब हो गया नेग्लिजिबल रेजिस्टेंस। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, थर्ड प्रोसेस की तरफ बढ़ते हैं। ये इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, diffusion through the liquid film surrounding the bubble. अब ये जैसा कि मैंने आपको बताया भी था कि क्या है, ये लिक्विड फिल्म है। इस लिक्विड फिल्म से आगे जब इसको क्रॉस करने के लिए आगे जब बढ़ेंगे तो ये लिक्विड फिल्म जो है जी, ये क्या करेगी, ये आगे बढ़ने में थोड़ा रेजिस्टेंस क्रिएट करेगी। इसीलिए इस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, ये प्रोसेस क्या है जी, थर्ड प्रोसेस आपका रेट लिमिटिंग है। इसको मैंने इसलिए आर एल लिख दिया, यहाँ पर भी मैंने आर लिखा हुआ है। तो ये प्रोसेस थोड़ा सा डिलेड होगा और इसमें टाइम लगेगा, रेट लिमिटिंग प्रोसेस होगा। नेक्स्ट स्टेप क्या है, देखिए ये यहाँ पे पहुँच गई है अब ऑक्सीजन, और ऑक्सीजन आराम से लिक्विड फेज़ में लिक्विड फेज़ में पहुँच गई है। और अब ये बल्क लिक्विड है, यहाँ पे पूरा का पूरा आराम से न्यूट्रिएंट मीडिया है, इसको बल्क लिक्विड बोल रहे हैं। यहाँ पे आराम से ट्रांसफ़र होगा। ये फोर्थ वाला स्टेप जो है, देखिए फोर्थ वाले स्टेप में आराम से ट्रांसफ़र होगा। इसमें भी नेग्लिजिबल रेजिस्टेंस है, बल्क में क्या है, रेजिस्टेंस जो है वो नेगेटिव है या नेग्लिजिबल है, बिल्कुल पाया नहीं जा रहा है। तो ये भी प्रोसेस फास्ट होगा और तेज़ी के साथ जो ऑक्सीजन है वो कहाँ पहुँच जाएगी आपकी इस बाउंड्री पे। कौन सी बाउंड्री है जी, ये फिर से बाउंड्री है किसकी, किसकी, लिक्विड की बाउंड्री आ गई। ठीक है जी, अब हम लोगों को इसके आगे बढ़ना है। फिफ्थ जो स्टेप है, अब ये डिफ्यूज़ करना है लिक्विड फिल्म से। यहाँ से इसको आगे बढ़ना है, डिफ्यूज़ करना है लिक्विड फिल्म से। तो liquid film surrounding the cells, अब भाई बाहर भी तो लिक्विड ही है, ये भी पूरा लिक्विड है और ये ये लिक्विड फिल्म की बाउंड्री है। तो अगेन यहाँ पे कोई ज़्यादा रेजिस्टेंस नहीं शो होगा, नेग्लिजिबल रेजिस्टेंस यहाँ पर भी शो होगा, जिसकी वजह से ये आसानी से अंदर चली जाएगी। ठीक, फिफ्थ प्रोसेस हो गया। अब आइए सिक्स्थ प्रोसेस में। सिक्स प्रोसेस का मतलब क्या हो गया? सिक्स प्रोसेस में movement across the liquid cell interface. अब ये देखिए ये क्या है, यहाँ पे सेल्स पाए जा रहे हैं, ये सेल्स की बाउंड्री है, इसको क्रॉस करना है। सिक्स प्रोसेस में इसको क्रॉस करके हमें लिक्विड की बाउंड्री को क्रॉस करके सेल्स के पास तक पहुँचना है। तो यहाँ पर भी कोई रेजिस्टेंस नहीं होगा, लिक्विड की बाउंड्री क्रॉस कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, रेजिस्टेंस नहीं होगा। ये ये भी हम लोगों ने देख लिया यहाँ पे। अब ज़रा सोचिए कि हो सकता है कि सेल्स जो है वो इंडिविजुअल ना पाए जा रहे हों, हो सकता है कि कुछ फ्लॉक में पाए जा रहे हों या उनके बीच में कुछ क्लम्पिंग हो। तो क्या होगा जी, तो हमें यहाँ पे या जो सेल्स हैं वो इकट्ठे पाए जा रहे हों, कुल मिलाकर के बात इतनी सी है। तो यहाँ पे जो सेल्स के अंदर हमको ट्रांसफ़र करवाना है तो वो कैसा होगा, यहाँ पे जो रेजिस्टेंस होगा वो बहुत ज़्यादा होगा। जो ये सेवेंथ प्रोसेस है, याद रखिएगा, जो सेवेंथ प्रोसेस है इसमें जो रेजिस्टेंस है वो बहुत ज़्यादा होगा। यहाँ पे सेल्स कई सारे हैं, फ्लॉक में हैं या क्लम्प्ड हैं, सारे के सारे सॉलिड पार्टिकल्स हैं, सॉलिड हैं, उसके अंदर से हमें जब ट्रांसपोर्ट करवाना है तो ये जो सेवेंथ स्टेप है ये भी आपका रेट लिमिटिंग स्टेप है, रेट लिमिटिंग है। ये यहाँ पे हैवी रेजिस्टेंस दिया जाएगा और ऑक्सीजन की सप्लाई को रोका जाएगा। ये क्लियर हो गया होगा। अब आठवें में, आठवां ये वो सेल है जहाँ पे हमें ऑक्सीजन को पहुँचाना था। अब transport through the cytoplasm, cytoplasm के ज़रिए हमें इसको ट्रांसपोर्ट करवा करके रिएक्शन साइट तक पहुंचाना था। बहुत ही बहुत ही स्मॉल रेजिस्टेंस होगा या नेग्लिजिबल रेजिस्टेंस होगा, जिसकी कारण, इसका कारण क्या है, इसका कारण सिर्फ इतना है कि हम जानते हैं कि सेल्स का साइज़ जो है बहुत छोटा होता है। सेल्स का साइज़ इतना छोटा होता है कि उसमें ऑक्सीजन के ट्रांसपोर्ट करने में कोई भी रेजिस्टेंस शो नहीं होता। तो ये कुछ आठ ऐसे स्टेप्स हैं जो कि ऑक्सीजन के ट्रांसपोर्ट करते समय एविडेंट होते हैं। कुछ और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं जिनको हमें डिस्कस कर लेना चाहिए, तो उसको देख लेते हैं आगे की स्लाइड्स में। तो यहाँ पे हमें एक बात करनी है कि जो मास ट्रांसफ़र में अलग-अलग प्रोसेसेस में रेजिस्टेंस देखने को मिल रहे हैं, जो रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है अलग अलग देखिए अलग अलग प्रोसेसेस में एक से लेकर के आठ तक हम लोगों ने प्रोसेस डिस्कस किए, जिसमें कि आ, कुछ प्रोसेसेस में नेग्लिजिबल रेजिस्टेंस है, कुछ प्रोसेसेस में ज़्यादा रेजिस्टेंस है। तो ये रेजिस्टेंस जो है वो किस चीज़ के ऊपर डिपेंड कर रहा है या कितना रेजिस्टेंस होना चाहिए, किस चीज़ के ऊपर डिपेंड करता है। तो बहुत सारे प्रॉपर्टीज़ हैं जिनके ऊपर ये डिपेंड करता है, जैसे कि कंपोजिशन या rheological properties of the liquid, properties of liquid, liquid की प्रॉपर्टीज़, लिक्विड से यहाँ पे हम न्यूट्रिएंट मीडिया के बारे में कर रहे हैं बात, bubble साइज़ के बारे में। bubble साइज़ देखिए, bubble साइज़ जितना छोटा रखेंगे उतना सरफेस एरिया अधिक हो जाएगा, सरफेस एरिया जितना ज़्यादा हो जाएगा उतना ज़्यादा ट्रांसपोर्ट आराम से होगा। Cell clump size, cell clump size, अब आप इतना समझ गए होंगे कि जो लास्ट वाला प्रोसेस था, जो सेकंड लास्ट प्रोसेस था सॉरी, वो क्या था, उसमें हम लोग देख रहे थे कि सेल में अगर क्लम्पिंग हो जाती है या एक से अधिक सेल पाए जाते हैं ज़्यादा, तो वो सारे के सारे सॉलिड ही तो हैं। अब उन सॉलिड सेल्स के को क्रॉस करवाना ऑक्सीजन को, वो क्या होगा, बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस पोज करेगा, ठीक है, तो वो इंटरफियर करेगा ट्रांसपोर्ट करवाने में। तो ये कुछ प्रोसेस हैं, प्रोसेसेस बहुत सारे हैं, आ, लेकिन इसमें से ये कुछ प्रमुख प्रोसेसेस थे जो रेजिस्टेंस को इफ़ेक्ट कर रहे थे। याद रखिएगा यहाँ पे जो मेन मेन जो मेरा रेट लिमिटिंग स्टेप है, rate limiting step, rate limiting step मतलब जो हमारे इस पूरे प्रोसेस में जो सबसे स्लोएस्ट स्टेप है, यहाँ जो सबसे ज़्यादा टाइम लगने वाला है, वो रेट लिमिटिंग स्टेप क्या है। ऑक्सीजन का अगर हम गैसियस फेज से गैसियस फेज से गैस लिक्विड की बाउंड्री पे जब पहुँचा रहे हैं, गैसियस फेज से जब गैस लिक्विड की बाउंड्री में पहुँचा रहे हैं, तो वो सबसे ज़्यादा जो रेट लिमिटिंग स्टेप था। तो इसको लिख लेते हैं, gaseous phase transfer of oxygen from transfer of oxygen from gaseous phase gaseous phase to gas liquid boundary, to gas liquid boundary. Gas liquid boundary में जो ट्रांसफ़र कर रहे थे वो आपका आ, ये रेट लिमिटिंग स्टेप हो गया। तो ये क्लियर हो गया। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि जो oxygen transfer का जो रेट है, oxygen transfer का जो टोटल रेट है, जिसको हम लोग ओ टी आर भी बोलते हैं। ओ टी आर क्या है जी? Oxygen transfer rate. जो ये Oxygen Transfer रेट है, OTR जिसको बोल रहे हैं, ये किस किस चीज़ पे, ये भी इनके भी ऊपर कई सारे फैक्टर्स हैं जिसके ऊपर ये Oxygen Transfer रेट आपका डिपेंड कर रहा है। Oxygen Transfer रेट किस किस चीज़ के ऊपर डिपेंड करता है? सबसे इम्पॉर्टेंट तो है कि ऑक्सीजन कंसंट्रेशन ग्रेडियंट पे। ऑक्सीजन कंसंट्रेशन ग्रेडियंट यानी कि कंसंट्रेशन ग्रेडियंट का मतलब जो bubble में जो ऑक्सीजन थी, अब सोचिए जित ऑक्सीजन लिक्विड में ऑक्सीजन को सॉल्युबलाइज करने का कुछ लेवल होगा, उससे ज़्यादा तो वो सॉल्युबल होगी नहीं। तो bubble के अंदर जितना ऑक्सीजन है और माइनस कर दें अगर जितनी सॉल्युबिलिटी है, तो हमको पता चल जाएगा कि ऑक्सीजन जो ग्रेडियंट है वो कितना होगा। तो ऑक्सीजन कंसंट्रेशन ग्रेडियंट यहाँ पे पहला फैक्टर हो गया। और दूसरा इसके अलावा कौन-कौन से फैक्टर सबसे इम्पोर्टेंट तो यही है, क्योंकि यही हमारा जो अगेन मैं बताना चाहूँगा कि आपका जो ड्राइविंग फोर्स है वो यही है। तो अगर हम इसको फॉर्मूले में देखें तो D C L by D T, D C L by D T is equals to K L into A into into C L का star, C L star minus C L minus C L. अब आपको अगर इन सब के फैक्टर्स के बारे में पता करना हो तो एक तो सबसे पहले ये जो सी एल स्टार है ये क्या चीज़ है और ये क्या है आपका Oxygen Transfer रेट है। Oxygen Transfer रेट किस किस चीज़ के ऊपर डिपेंड कर रहा है, K L into A into C L star minus C L. सबसे पहले बात कर लेते हैं सी एल स्टार की। सी एल स्टार क्या चीज़ है, इसको, इसको सी एल स्टार को बोला जाता है oxygen concentration, O two concentration in, in broth in equilibrium with gas phase, gas phase also called as, इसको अक्सर बोला जाता है solubility of O two in broth, solubility of O two in broth. Next अगर नेक्स्ट देखें तो सी एल क्या है, सी एल क्या चीज़ है, C L oxygen concentration, oxygen O two concentration in broth, O2 concentration in broth, oxygen का कंसंट्रेशन जो ओरिजिनल कंसंट्रेशन ब्रॉथ में है, तो इसका यूनिट क्या हो गया, gram per mole metre in metre cube inverse. अब भाई एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि ये Cl जो है ये कितना कंसंट्रेशन ब्रॉथ के अंदर पाया जा रहा है। Cl star क्या था कि सॉल्युबिलिटी कितनी है, मैक्सिमम कितना कंसंट्रेशन पाया जा सकता है, तो उन दोनों के बीच का डिफरेंस यहाँ पे है। फिर बात करें अगर Kl की, Kl क्या चीज़ है जी, Kl mass transfer coefficient है, मास ट्रांसफ़र कोएफिशिएंट है, मास ट्रांसफ़र कोएफिशिएंट है। और ए इंपॉर्टेंट है, स्पेसिफिक एक्सचेंज सरफेस है, याद रखिएगा स्पेसिफिक एक्सचेंज सरफेस है, स्पेसिफिक एक्सचेंज सरफेस। अब ये याद रखिएगा ये बेसिकली पर यूनिट वॉल्यूम होता है, इसीलिए इसको स्पेसिफिक एरिया या स्पेसिफिक एक्सचेंज सरफेस भी बोला जाता है। अब जो ड्राइविंग फोर्स था इस रिएक्शन का वो मैंने आपको पहले ही बताया था क्या था जी, सी एल का स्टार माइनस सी एल। ये सी एल का स्टार मैंने आपको बताया ही कि सॉल्युबिलिटी होती है और सी एल कितना एक्चुअल में प्रेजेंट है ऑक्सीजन उस समय ब्रॉथ में, ये हो गया। अब एक इंपॉर्टेंट बात है कि के एल और ए को अलग अलग मेज़र कर पाना पॉसिबल नहीं है, इसलिए इनको कंबाइंड बोला जाता है Kla, इसीलिए इनको कंबाइंड Kla नाम दिया जाता है। बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है, एग्जाम में थ्योरी में भी पूछा जा सकता है और आपको न्यूमेरिकल प्रॉब्लम में भी दे सकता है। Kla बेसिकली है क्या? Kla है volumetric mass transfer coefficient, volumetric mass transfer coefficient. Volumetric mass transfer coefficient basically ये बता क्या रही है, तो उसका नाम हो गया volumetric mass transfer coefficient. Basically इसका फंक्शन क्या हो गया, इसका फंक्शन सीधा सा है, ये हमें क्या बता रहा है, ये एयरेशन कैपेसिटी बताता है, एयरेशन, एयरेशन कैपेसिटी। अब एयरेशन कैपेसिटी से क्या समझते हैं जी, एयरेशन कैपेसिटी का मतलब कि कितना, कितना एयर यूटिलाइज किया जा सकता है या कितना एयर यूज़ किया जा सकता है उस फर्मेंटर के अंदर, उसकी वॉल्यूम के हिसाब से कितना एयर यूज़ किया जाना चाहिए, ठीक है। तो अक्सर हाँ, एक ये बेसिकली एक चीज़ बताने के लिए ये क्या है कि हमेशा हमें जो Kla है उसकी वैल्यू एक क्रिटिकल वैल्यू के हमेशा ऊपर रखनी चाहिए, या इसको क्या कहें कि जो ये, अ, अ, जो ये एरेशन कैपेसिटी है उसको हमेशा क्रिटिकल वैल्यू के ऊपर रखना चाहिए। क्रिटिकल वैल्यू क्या है? क्रिटिकल वैल्यू यहाँ पे ये मतलब है कि जो मिनिमम ऑक्सीजन कंसंट्रेशन ऑर्गेनिजम्स को सर्वाइव करने के लिए चाहिए, उससे कुछ ऊपर कंसंट्रेशन हमेशा बना के रखना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर ऑक्सीजन कम पड़ेगी तो जो ऑर्गेनिजम्स हैं वो सर्वाइव नहीं कर पाएँगे और उससे नुकसान होगा। ठीक है, तो इसीलिए कुछ ऊपर कंसंट्रेशन को रखना चाहिए। अक्सर इसका यूनिट भी पूछ लिया जाता है, तो यूनिट Kla का याद रखिएगा सेकेंड इनवर्स होता है, सेकेंड माइनस वन होता है। और ये जो कोएफिशिएंट है Kl, ये इसको ये कोएफिशिएंट बहुत सारे पैरामीटर्स के ऊपर डिपेंड करता है। Kl जो है ये नंबर ऑफ पैरामीटर्स के ऊपर डिपेंड करता है। जैसे कि अगर हम लोग बात करें तो जो फर्मेंटर की जो प्रॉपर्टीज़ है, जैसे कि डायामीटर, जैसे कि डायामीटर हो गया, उसकी कैपेसिटी हो गई, किस पावर से उसको एजिटेट किया जाता है, इम्पेलर्स के बारे में हो गया, तो ये बहुत सारी, और न्यूट्रिएंट मीडिया की जो विस्कोसिटी कितनी है, डेंसिटी कितनी है, कंपोजिशन क्या है, ये सारी की सारी बहुत सारी चीज़ों पे डिपेंड करता है। इसके अलावा माइक्रो ऑर्गेनिजम्स किस तरीके के हैं, आप कौन सा एंटीफोम एजेंट यूज़ करते हैं, तो इन सारी चीज़ों पे आपका Kl जो है वो डिपेंड करेगा। ठीक है जी। साथ ही साथ टेम्परेचर पे भी इसका टेम्परेचर का भी इसके ऊपर इफ़ेक्ट पड़ता है। तो ये कुल मिला के Kl के बारे में ज़रूर पढ़िए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Kl का जो किस किस चीज़ के ऊपर डिपेंड करता है वो जान लीजिए, इसका यूनिट समझ लीजिए, इसका नाम वॉल्यूमेट्रिक मास ट्रांसफ़र कोएफिशिएंट है, इसका फंक्शन, एरेशन कैपेसिटी क्या बताता है ये जानना ज़रूरी है, और ये Oxygen Transfer का जो फॉर्मूला है वो उसको ज़रूर याद रखिएगा। तो मोर और लेस मुझे लगता है कि हमने uh, जो बायो प्रोसेस का मोर और लेस चीज़ें काफ़ी कुछ कवर करी हैं। अब जैसे कि काफ़ी सारी रिक्वेस्ट भी आ रही है कि हमें न्यूमेरिकल्स करवाने हैं और करवाने चाहिए, तो नेक्स्ट कुछ वीडियोस के अंदर हम न्यूमेरिकल्स के ऊपर कंसंट्रेट करेंगे। और अगर आप लोगों की कोई भी सजेशन हो जो नेक्स्ट वीडियो या जो भी कुछ छूट रहा हो आपको लगता है वो इम्पोर्टेंट है, वो पढ़ा देना चाहिए, तो वो ज़रूर सजेस्ट करिएगा, उसको हम नेक्स्ट वीडियोस में आफ्टर द न्यूमेरिकल्स डील कर लेंगे। उम्मीद करते हैं कि आपको ये बायो प्रोसेस की सीरीज़ पसंद आई होगी। तो अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। अब आप हमारे साथ Telegram channel पे भी जुड़ सकते हैं, जिस पे हम आ, हर संडेज़ को नई क्विजेज़ ऑर्गेनाइज़ कर रहे हैं, नए मॉक टेस्ट ऑर्गेनाइज़ कर रहे हैं। लास्ट संडे को भी एक मॉक टेस्ट हुआ है जो कि मॉलिक्यूलर बायोलॉजी के ऊपर था। आप चैनल से जुड़िए और आपको वहाँ पे सारी रिलेवेंट डिटेल्स मिल जाएंगी। Thank you so much, have a great day and all the best. Thank you.